दोस्तो आप ये बात तो जानते हैं कि मकड़ी अपने सिकार को फसाने के लिए जाल बुनती है छोटे छोटे कीड़े इस जाल में आसाने से फस जाते हैं इन क्योडों को जाल से निकलना काफी मुश्किल होता है लेकिन आपने कभी गौर से देखा होगा तो पाया होगा कि मकड़ी खुद उस जाल में एक जगा से दूसरे जगा आसाने से घूम लेती है क्या आपको पता है कि ऐसा क्यों होता है आई जानते हैं मकड़ी का पूरा जाल चिपकने वाले नहीं होते वा इसका कुछ ही सा चिपचिपा बुनती है वहीं इसके अलावा वैसा हिस्सा जहां मकड़ी खुद आराम्स रहती है वह बीना चिपचिपे पदार्त का बनाया जाता है इसलिए वा आसाने से इसमें घूम लेती है वैसे अपने ही जाल में फसने से बसने के लिए मकड़ी एक और तरकीब निकालती है वह रोजाना अपने पैर काभी अच्छे साब करती है ताकि इन पर लगी धूल और दूसरे कर निकल जाए कुछ बैग्यानिक मानते हैं कि मकड़ी का पैर तेली होता है इसलिए वह नहीं फस्ती लेकिन सस्तोया है कि मकड़ीों के पास और ग्लेंट्स होती ही नहीं वहीं कुछ बैग्यानिक इसकी वज़ा मकड़ी की टांगों पर मौजुद बालों को मानते हैं जिन पर जालेक चिप्चपाहट का असर नहीं होता है